हमको लगता है तुम एक नंबर के हरामी हो यह देखो यहां बैठा है टेम पास करते हुगे पड़ाम पड़ाम चाचा जी जीते रहो दिन बर गुमते रहते हो आवारू की तरह समय से घर जा है करना लाइक अब बैठे रहोगे घर जाओगे जी भया इन्हें जाने दो फिराथ हो भुम पासव झाने जीते अड़े हो हुग झाल ब्सलीव अजूम अप्सलीव पद्सलीव अवद्सलीव पर सुम भुम ब्सलीव पर चाहिव जीव मारोगे क्या हम का बोले मैयोरी जैसा तुम बोलोगी हमको लगता है तुम्हें एक नंबर के हरामी हो प्रेक तो लगाया था लेकिन लगा नहीं भगवान के घर में देर है तेजा अंधेर नहीं आगे से संभलके चलना वरना फीर कोई तुमें ठोक देगा समझे आधा किलो देना कलका रखा है ये लो काहे आधा किलो लेगा यार मैयोरी से अच्छा दूद किसी का है क्या अच्छा चलो तो फिर एक किलो दे दू प्योर दूद है तेजा अच्छा तो रहेगा ही लफांगों की तरह हम घुमते नहीं रहते तू बहुत पटांग बात करता है तेजा किसी दिन फस्वाएगा अरे अब इसमें फस्वाने वाली बात कहां से आ गई यार अब खूपसूरा दिखती है तो हम का करें हाई है अब अब बढ़े हैं था थैंकि शप्ता कर वारे बस अनी ही वाले थोड़ी दिर मैं आज आए रानू सरफ्राइज घिफ थैंक्यू पापा नमस्टें कर तुम लोगों ने बहुत अच्छा सजाया है थैंक्यू अंकल आरे एक कहा है जी पापा मैं आप भी लेकर आ केक लेकर आओ जी पापा जब तक मैं हेल्प कटो जी पापा तानिया हम लोग मिलकर सजाते हैं ना रहने दूरा अंकल हम लोग कर लेंगे कि अनुमीनों कहीं कर अरे कभी कभी हमसे भी बात कर लिया करो हूं क्या आठ्षे है लफंगा कहीं का तुम्हारा सलवार शूट तो एक नंबर का है बिल्कुल आजिया भट लगती हो लुच्य कहीं का यह तुम लगाए लो थेंक्यू चलो केक काटो में अऊता, लग दुट's लगऑança अपी बूल के सबेक्यू आपे लिए व्छा भार दो यह तुम हापी बार्डेट दियर रानू हापी बार्डेट दूए तो एक काम करो आप सब लोग इंज्वाय करो जी पापा और मेरी एक मंत्रीजी के साथ मिटिंग है तो मैं उसको अटेंड करके आता हूं ओके पापा हां कि लो पैसा लो अरी मुयूरी आज ना बड़ी देर कर दी चाय की भी लिए दूद नहीं है अरे क्या बताओं आज तो तुम्हारे नाम से भैस ने भी देर से दूद दिया इसलिए पैकेट में दूद लाई हूं कोई बात नहीं है क्या दूद है क्या बोले चाचा समझी नहीं मैं तो कह रहा हूं कि तुम्हारे दूद में पानी होने का तो सवाली पैदा नहीं होता सो तो है मेरी तरह मेरा दूद भी प्योर होता है चाचा घर का दूद है प्योर तो रहे गही वैसे एक बात बोलूँ आपको बोला लगता है तुम न सठी आ गये हो अपना मन उपर वाले पे लगा के रखा करो ताकि तुम्हारी बुद्धी ठीक काने पे आके रहे चलती हो पुड़ाओ खूसाट बोल मयोरी तेरी बाते तो बड़ी प्यारी लगती है क्या मिठा दूद्ध अरे नालाएक औस धाले समय पर खोला कर देख अपने छोटे भाई मोनू को पूरा घर समाल रखा है उसने अगर वो गुंगा नहीं होता ना तो लाखों में खोता कहीं मेरे तेजा को डाट रहे हो अरे हां तुने ही इसे सर पे चढ़ा रखा है दीरे दीरे सीख जाएगा ना पता नहीं कब तक शिखे गया दीरे दीरे दिवाग खराब कर रखा है मेरा समाल तो इसको दुलता हूँ मैं तू काम में मन लगा ले कल से पक्का करेंगे माजी कब से बोल रहा है कई हपतों से करेंगे माजी थोड़ा रुको नमस्कार भाई साब नमस्कार नमस्कार डॉक्टर साहब सुना आप किरायप मकान देते हैं मैं एक सरकारी करमचारी हूँ और किराय से मकान चाहता हूँ जी हाँ भाई साब बिलकुल मिल सकता है लेकिन मुझे एक बात पूछनी थी आपके हाथों की उंगलिया बहुत छोटी हैं अगर ऐसे ही सब कुछ होगा तो बहुत दिक्कत होती होगी ना आपको क्या उटपुटांग बात करते हैं भाई साहब किराय से मकान दे रहे ना आपको अपने मकान के बगल में बड़ा होस्पिटल है अरे डॉक्टर साहब मैं आपसे मकान की बात कर रहा हूँ हाँ हाँ मकान के बारे में ही बता रहे हैं और बोलिये आप बहुत उटपटांग बात कर रहें भाई साहब. हम बस यह पूछ रहे हैं कि आपके मकान में लेटरिंग बात्रूम वगरा है की नहीं? अरे मेडम, आप जब से आई हैं, तब से सिर्फ लेटरिंग बात्रूम की ही बात कर रही है. आपका पेट खराब रहता है क्या अरे भाड में गया इसका घर चलो बत्तनीज आदमी कोई मरीज तो नहीं आया तेजा नहीं बाबो जी रोना गया मरीज तो कम हो गई